हेलो स्टूडेंट्स, मैं अंकुर बबेले आप सभी का स्वागत करता हूं Magnet Brains hindi पर। Magnet Brains hindi एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां आपको हिंदी माध्यम की कक्षा 6 से लेकर कक्षा 12वीं तक का संपूर्ण पाठ्यक्रम निःशुल्क में उपलब्ध कराया जा रहा है। यहां पर आपको एक दो चैप्टर नहीं, बाकी टॉपिक वाइज चैप्टर वाइज पूरा सिलेबस मिलेगा। यहाँ ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता, हम ऐसा नहीं करते कि दो चैप्टर पढ़ाने के बाद आपसे पेमेंट मांग, मांगना स्टार्ट कर दें। निःशुल्क मतलब निःशुल्क, बिल्कुल फ्री शिक्षा दी जा रही है, क्योंकि पढ़ेगा इंडिया तभी तो बढ़ेगा इंडिया। चलिए देखते हैं हम अपने वीडियो की तरफ कि हम इसमें क्या करने वाले हैं। तो अभी तक हमने ये देख लिया कि भाई आ, सामाजिक परिवर्तन का दौर या युग कैसा था। फिर हमने उसमें देखा था कि रेडिकल, उदारवादी और रूढ़िवादी, ये वाला कॉन्सेप्ट हमने देख लिया था। अब अगला जो इस वीडियो के माध्यम से हम देखने वाले हैं, इसमें हम देखेंगे कि औद्योगिक समाज और सामाजिक परिवर्तन कैसा है। क्योंकि समाज में कुछ लोग ऐसे भी हैं जो काम करते हैं, तो उनके लिए समाज का नजरिया कैसा है, उनके लिए समाज के मायने क्या है और समाज कैसे बदल रहा है। एक समाज वैसा होता है जो घरों में रह रहा है, उनके कुछ दूसरे काम चल रहे हैं। एक समाज ऐसा है जिसको आप मजदूर वर्ग जैसा कुछ माने कि कहीं नौकरी करता है तो उसका कैसा असर पड़ता है। जैसे आप देखते होंगे कि जो अपने घरों में रहते हैं वो दिवाली बहुत अच्छे से मनाते हैं, पंद्रह दिन से तैयारी करते हैं, और जो बेचारे कहीं बाहर काम करते हैं उनको छुट्टी लेनी पड़ती है त्योहार के लिए। तो अगर आप ये अंतर देखना चाहें या ये अंतर आप समझते होंगे तो आप ये देखेंगे औद्योगिक समाज में कैसे सामाजिक परिवर्तन धीरे धीरे स्टार्ट होगा। तो क्लियर ये बात, तो इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं कि औद्योगिक समाज और सामाजिक परिवर्तन को कैसे देखेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो ये जो दौर था ये कैसा दौर था? सामाजिक एवं आर्थिक बदलावों का दौर था। इस टाइम पर समाज में सामाजिक और आर्थिक तरीके से भी बदलाव हो रहे थे। आर्थिक तरीके से बदलाव कैसे हो रहे थे? क्योंकि ये टाइम था कि यहां पर औद्योगिकरण हो चुका था पर्याप्त मात्रा में, औद्योगिकरण संपन्न हो चुका था, नए नए शहर बस गए थे, नए नए औद्योगिक क्षेत्र बस गए थे, रेलवे का विस्तार हो चुका था, औद्योगिकरण भी अपनी चरम पर पहुंच गया था या संपन्न हो चुका था। अब औद्योगिकीकरण होगा तो इसका मतलब क्या है? उद्योग लगाए जाएंगे। अब उद्योग लगाए जाएंगे तो इसका मतलब क्या है कि आपको लोगों की आवश्यकता होगी मशीनों को चलाने के लिए, क्योंकि पहले तक जब कुटीर उद्योग थे तो लोग घर में काम, गांव में काम या छोटी जगह पर काम करते थे। अब जब उद्योग लगाए गए हैं तो बड़े स्तर पर काम होगा तो ज्यादा लोगों की जरूरत भी पड़ेगी, क्योंकि फैक्ट्रियां बड़ी होंगी, मशीनें कई सारी होंगी, तो लोगों की जरूरत पड़ेगी। तो लोग क्या बन जाएंगे? अब श्रमिक बन जाएंगे। क्योंकि औद्योगिकरण के दौर में आपको पैसा कमाना है तो आप क्या बन जाएंगे? लेबर बन जाएंगे, श्रमिक बन जाएंगे, मजदूर आप बन जाएंगे। इस मजदूरी की दौर में या इस मजदूरी की लाइन में, औद्योगिकरण के दौर में किनको किनको लाकर खड़ा कर दिया? समाज में तीन ही प्रकार के लोग मिलते हैं, पुरुष, महिला और बच्चे। तो इन सबको मजदूर बना दिया। ये सब क्या हो गए? आगे जाकर उस लाइन में लग गए और सभी क्या करने लगे? मजदूरी करने लगे, श्रमिक बन गए, उद्योगों में जाने लगे।
इस दौरान देखा जाए कि उद्योगों के अंदर जो उद्योग के लोग थे या उद्योग जो इंडस्ट्री चला रहे थे, जो मालिक थे, तो उनके उस टाइम पर क्या थी, पालियाँ लंबी थी। पाली मतलब शिफ्ट, आपके काम करने का, जैसे अभी छह घंटे आठ घंटे की है तो पहले अमूमन दस घंटे बारह घंटे की शिफ्ट हुआ करती थी। आपको इतने घंटे काम करना पड़ेगा। और वेतन भी क्या था, आपको वेतन थोड़ा सा कम मिलता था कंपैरेटिवली। जो जैसे आज क्या है कि आज आप देखें कि आप छह घंटे काम करते हैं और पैसा ज्यादा मिलता है, तो पहले अगर देखें कि दस बारह घंटे काम कर रहे हैं तो उसकी तुलना में उनको पैसा भी कम दिया जा रहा था, कम पैसा मिलता था। और बेरोजगारी जो है वो एक बहुत सामान्य सी समस्या थी कि बेरोजगारी तो थी ही। तो लोग क्या करते थे, किसी ने बोला कि भाई हम तुमको दो सौ रुपए दे पाएंगे दिन भर में, लेकिन काम तुमको नौ घंटे करना पड़ेगा, तो लोग तैयार थे, कुछ काम तो मिले, घर तो चले। अभी क्या है कि अगर रोजगार ज्यादा होगा तो लोग बोलेंगे नहीं छह घंटे मतलब छह घंटे, पैसा चाहिए तीन सौ, तो ऐसी बात हो सकती थी। पहले क्या था कि बेरोजगारी बहुत थी, मतलब लोग ज्यादा थे, इंडस्ट्रियलाइजेशन नया नया हुआ था तो नौकरियां कम थी, लोग लोगों की संख्या ज्यादा थी, तो बेरोजगारी का दौर भी था। एक बेरोजगारी कभी कभी बढ़ने का कारण क्या था कि जो उद्योगों की वस्तुएं थी उनकी मांग जब घट जाए, उनकी मांग जब घट जाए, ये नीचे तीर क्या बता रहा है कि मांग गिर जाए, मांग गिर जाएगी तो क्या होगा, मालिक जेब से पैसा देगा नहीं तो मजदूरों को निकालना स्टार्ट कर देगा, बोले तुम एक दिन छोड़कर आओ, अब तुम पंद्रह दिन के लिए मत आओ, इतने लोगों को बाहर ही निकाल दिया, तो क्या होगी, बेरोजगारी आपकी बढ़ जाएगी। तो जब जब उद्योगों के अंदर औद्योगिक वस्तुओं की मांग घटेगी तब तब क्या होगी समाज में या औद्योगिकरण के दौर में या उस व्यवस्था में क्या होगा, बेरोजगारी बढ़ेगी। उस व्यवस्था में चाहे आज की व्यवस्था में जैसे ही मांग घटेगी, फैक्ट्रियां नहीं चलेंगी, बंद हो जाएंगी, तो क्या होगा, बेरोजगारी बढ़ेगी, है ना, ये बढ़ेगी। तो ये इनका सीधा संबंध है, मांग घटेगी बेरोजगारी बढ़ेगी। यहां पर अब हो क्या रहा था कि जैसे ही ये औद्योगिकरण हुआ, औद्योगिकरण संपन्न हो गया, तो लोग जैसे क्या हुए, अब मजदूर आएंगे गांव से शहर की तरफ आएंगे, तो शहर क्या होगा, तेजी से फैलना स्टार्ट हो गए। अब शहर जब तेजी से फैलेंगे तो इनको बसाने की कोई खास व्यवस्था तो की नहीं गई थी, क्योंकि ये तो बताया नहीं गया था कहाँ कौन रही, जिसको जहां जगह मिली वहां पर उसने घर बनाना, अपनी झुग्गी झोपड़ी तानना, जैसी भी जिसको जो व्यवस्था थी उसने वैसे घर बनाना स्टार्ट कर दिया। अब जब जिस भी शहर में औद्योगिकरण ज्यादा होगा तो लोगों की संख्या ज्यादा आएगी, तो लोग जल्दी जल्दी क्या करेंगे, अपना घर बनाना स्टार्ट कर देंगे। तो शहर क्या हुए, तेजी से फैलना स्टार्ट हो गए। अब इतनी तेजी से फैलना स्टार्ट हो गए कि यहां पर ये व्यवस्थाएं नहीं हो पाई कि भाई यहां साफ सफाई की व्यवस्था क्या होगी, यहां से गंदगी कैसे जाएगी, नाली कैसे निकालेंगे, पानी कैसे आएगा, ये सारी बातें बिल्कुल हो नहीं पा रही थी। जब ये बातें बिल्कुल हो नहीं पा रही थी तो शहर में क्या हो गई, साफ सफाई की एक बहुत बड़ी समस्या हो गई, बहुत बड़ी समस्या हो गई। तो इन दौर में हम ये देखें, इस दौर में हम देखें कि यहां पर उदारवादियों का और रेडिकल्स का नजरिया क्या था। नजरिया मतलब वो इस चीज को कैसे देखते थे औद्योगिकरण के दौर को।
कैसे देखेंगे कि आप देखें कि ये जो उदारवादी और रेडिकल समूह है, इन समूह के लोगों के पास पर्याप्त मात्रा में संपत्ति इकट्ठी हो चुकी थी। कैसे संपत्ति इकट्ठी हुई थी? उन्होंने कई सारे उद्योग लगाए हुए थे, उद्योगों से ही उनने धन को एकत्रित किया था। तो वही लोग जो मजदूर आए थे, शहर तेजी से फैल रहे थे और जो गंदगी और साफ सफाई की समस्या थी, तो उनने सोचा कि हम इस चीज का कुछ हल निकालें, कुछ सॉल्यूशन ढूंढें ताकि क्या हो, साफ सफाई ना हो। अब वो सॉल्यूशन के पीछे क्यों जाना चाह रहे थे? उनकी क्या ऐसी इच्छा थी कि यार भाई तुम गंदगी में रहो, हम तो अच्छे में रह रहे हैं, वो सॉल्यूशन के पीछे क्यों जा रहे थे? उनका अपना ये मानना था, वो जो भी जन्मजात लोगों को विशेष अधिकार मिलते थे इसके बहुत विरोधी थे। उनका मानना था कि श्रम करो, परिश्रम करो, व्यवसाय करो, उद्योग लगाओ, उद्यमशीलता करो और इससे जो भी आप कमाते हो वो अपने पास रखो। उनका मानना था कि जो जी व्यवस्था आई है इसका हम बहुत ज्यादा फायदा उठा सकते हैं और सभी को उठाना चाहिए, गरीब को रोजगार मिलना चाहिए, सबको व्यवस्था का फायदा उठाने का मौका मिलना चाहिए, हर एक वर्ग को। तो उनने सोचा कि यार ये साफ सफाई रहेगी तो क्या होगा, मजदूर बीमार कम पड़ेंगे, बीमार कम पड़ेंगे तो क्या होंगे, मजदूर स्वस्थ हों, जो भी दूसरे नागरिक रह रहे हैं वो पढ़े लिखे हों, उन्हें अपने अधिकारों के बारे में, समाज के बारे में जानकारी हो। तो इनकी इच्छा क्या थी, क्योंकि ये चाह रहे थे कि भाई औद्योगिकरण इनने कैसे कमाया, क्योंकि इनकी संपत्ति कैसे आई उद्योगों से। अब उद्योग लगातार चलते रहें, लगातार चलते रहने के पीछे इनने क्या सोचा कि भाई ऐसे कुछ कारण हो जाएं कि उद्योग मजदूर जो है वो हेल्दी हों, स्वस्थ हों, लोग पढ़े लिखे हों, और जो जन्मजात अधिकार के साथ कुछ रोस जमाने, कुछ दबाव डालने, कुछ दादागिरी दिखाने लोग आते हैं, तो उनने इनका विरोध किया कि भाई ऐसा नहीं चलेगा। वो चाहते थे कि हर एक व्यक्ति को व्यक्तिगत स्वतंत्रता मिले, मतलब कोई व्यापार करना चाहता तो करे, कोई नौकरी करना चाहता तो करे, ये उनके द्वारा कहा गया, हर एक गरीब को रोजगार मिले। वो इस व्यवस्था में ये चाह रहे थे कि कोई भी व्यक्ति आए, और उनका ये मानना था कि इस व्यवस्था से हम और फायदा उठा सकते हैं। फायदा उठाने के पीछे कारण क्या था, वो चाह रहे थे कि भाई हर एक व्यक्ति को मौका मिल जाए, अब चाहे गरीब हो चाहे अमीर हो, हर व्यक्ति इस व्यवस्था का फायदा उठा सके। तो इसके लिए इन्होंने किया क्या कि इन्होंने ये मजदूरों को स्वस्थ करना और ये सारी बातें करना स्टार्ट कर दी। उसी दौर में आप देखें, उसी सदी में 1815 के आसपास यूरोप में कुछ सरकारें बनी और ये ऐसी सरकारें थीं जो तानाशाही तरीके की थीं। तो लोग क्या होने लगे, इन सरकारों से छुटकारा पाना चाहते थे। तो लोग इन सर, सरकारों से छुटका पान, छुटकारा पाने के लिए किसके पास गए, राष्ट्रवादियों के पास गए, उदारवादियों के पास गए और रेडिकल आंदोलनकारियों के पास गए। उदारवादी और रेडिकल आंदोलनकारी हमने देखे, ये वही लोग हैं जो इंडस्ट्री भी लगाए हैं, ये उद्योगों का या ऐसा सपोर्ट कर रहे हैं कि भाई जिसके पास टैलेंट है वो मार्केट में आए और ज्यादा कमाए, ये ऐसा सपोर्ट कर रहे हैं। तो इनके पास उद्योग भी थे। तो लोग क्या हुए, इन जो ऐसी सरकारें बनी जो एकदम तानाशाही या गड़बड़ सरकारें थी, उनके विरोध में या उनसे छुटकारा पाने के लिए राष्ट्रवादी, उदारवादी और रेडिकल आंदोलनकारियों से संपर्क किया या उनके पक्ष में गए। आप देखेंगे यूरोप में ऐसी सरकारों को हटाने के लिए कई बार तख्ता पलट भी कोशिश की गई, तख्ता पलट की भी कोशिश की गई। कैसी? आप देखें फ्रांस में, इटली में, जर्मनी में और रूस में ये तख्ता पलट, तख्ता पलट मतलब राजा को अपनी गद्दी से अलग कर देना और कोई दूसरे योग्य व्यक्ति को गद्दी पर बैठा देना, ये तख्ता पलट की कोशिश यहाँ पर लगातार की जा रही थी। आप देखेंगे कि जब ये लोग इनके पास में आ गए तो रेडिकल पार्टियों में और उदारवादी पार्टी या समूहों के आसपास लोग एकदम उनका घेरे रहते थे या उससे जुड़ना स्टार्ट कर दिए। क्यों? एक तो वो रोजगार उपलब्ध करा रहे थे क्योंकि उनके पास उद्योग थे, और दूसरा वो जो भी निरंकुश सरकारें हैं, बेकार सरकारें हैं, उनके खिलाफ भी आवाज उठाया करते थे। इसीलिए लोग क्या हो गए, इनके पक्ष में जाने लगे और तख्ता पलट होना स्टार्ट हुआ। अब ये राष्ट्रवादी क्या थे? राष्ट्रवादी लोग एक ऐसा राष्ट्र चाह रहे थे, जो राष्ट्रवादी थे ना, राष्ट्रवादी मतलब जो आंदोलनकारी थे, वो एक ऐसे राष्ट्र ऐसे राष्ट्र का निर्माण कर रहे थे राष्ट्रवादी कार्यकर्ता कि जहां पर नागरिकों को समान अधिकार प्राप्त हो सके, एक ऐसा राष्ट्र बनाया जाए, उनकी इच्छा ये थी। तो ऐसे में ही आप देखेंगे कि एक गिसेप्पे मेजिनी करके एक शख्स हैं, ये व्यक्ति है, इटली के राष्ट्रवादी हैं। इटली में ये आ, आ, सरकार के खिलाफ, जो भी खराब सरकार थी उसके खिलाफ अपने आंदोलन कर रहे थे। तो इनने वहां के राजा के खिलाफ एक साजिश रची थी, एक उनने ये काम किया था कि भाई इसका तख्ता पलट कर दिया जाए। तो ये गिसेप्पे मेजनी की कहानियां आपको दुनिया भर में और भारत में भी राष्ट्रीय आंदोलन के दौरान कई बार सुनाई गई हैं। तो यहां पर हमने ये देखा कि भाई उद्योग में समाज कैसा था, उद्योग के लोग कैसे थे और उद्योग वर्ग को कौन सपोर्ट करने वाला था और फिर उसके बाद व्यवस्था क्या बन जाती है। तो ये सारी चीजें हमने इस वीडियो के अंदर देखी। तो उम्मीद करता हूं कि आपको ये सारी बातें समझ में आई होंगी जो हमने इस वीडियो के माध्यम से पढ़ी। हमने क्या देखा इसमें कि उद्योग में लोग कैसे कर रहे थे, बेरोजगारी कैसे बढ़ रही थी, उद्योग की आपूर्ति घटती थी तो बेरोजगारी बढ़ जाया करती थी, मांग घटती थी तो बेरोजगारी बढ़ जाया करती थी। और क्या हो रहा था कि लोग मजदूरी में सभी को खड़ा कर दिया, चाहे पुरुष हो चाहे महिला हो चाहे बच्चे हो, काम के घंटे बहुत ज्यादा थे, वेतन बहुत कम आपको मिल रहा था, ये सारी बातें हो रही थी और बेरोजगारी की समस्या आम थी। औद्योगिकरण में लोग क्या हो गए, लगातार शहरों की तरफ आने लगे, शहर एकदम से बढ़े बढ़े तो फिर वहां गंदगी की समस्या आई तो उसका सॉल्यूशन किया गया। और उदारवादी रेडिकल इन व्यवस्था का उपयोग करना चाहते थे कि जो जिसमें सक्षमता है वो ज्यादा प्रॉफिट कमा ले यहाँ पर। तो उसके लिए उन्होंने क्या किया कि गरीब को रोजगार मिले, मजदूर स्वस्थ हों, नागरिक पढ़े लिखे हों और जो जन्मसिद्ध अधिकार वाले लोग हैं जिनको जन्मजात अधिकार मिले, इनका उनके द्वारा विरोध किया गया। फिर वैसे ही हमने देखा कि राष्ट्रवादी कैसा राष्ट्र चाह रहे हैं, राष्ट्रवादी ऐसा राष्ट्र चाहते हैं जहां नागरिकों को सम्मान दिया जाए, हमको आपको, जैसे हम आप अगर उस देश के नागरिक हैं तो सम्मान मिले। और एक व्यक्ति आए जिसको कहते हैं गिसेप्पे मेजनी, कई बार पूछ सकते हैं कि गिसेप्पे मेजनी कौन है, तो ये इटली के राष्ट्रवादी हैं और इन्होंने राजा के खिलाफ साजिश रची थी, उनका तख्ता पलट करने की कोशिश की थी। और इनकी घटनाएं या इनकी कहानियां सब जगह सुनाई जाती हैं, भारत में हो या दूसरी जगह पर हो। तो ये बातें हमने अपने वीडियो के अंतर्गत देखी हुई हैं। तो उम्मीद करता हूं कि आपको बहुत अच्छे से ये चीज समझ में आई होगी।
और आप देख रहे होंगे कि मैग्नेट ब्रेन हिंदी माध्यम के लिए, Magnet Brains Hindi Hindi माध्यम के विद्यार्थियों के लिए कक्षा छह से लेकर कक्षा बारहवीं तक का संपूर्ण पाठ्यक्रम निःशुल्क उपलब्ध करा रहा है। आपको ये पाठ्यक्रम प्राप्त करने के लिए करना क्या है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियोस को लाइक करना है और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करना है। हम आप अगर यहां आपको कुछ कठिनाई होती है तो आपकी सुविधा के लिए मैग्नेट ब्रेन्स की साइट पर आप जाएं तो वहां पर सारे चैप्टर, हर एक class wise, class wise, subject wise, chapter wise और टॉपिक वाइज वीडियो बिल्कुल एकदम अरेंज फॉर्मेट में रख दिए गए हैं ताकि आपको कोई समस्या ना हो, आप आसानी से वहां से वीडियो को देख पाएं और सीधे आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपको पूरी प्लेलिस्ट मिल जाएगी, सभी वीडियो आप आसानी से देख पाएं। तो आपकी सुविधा के लिए हमने अपनी वेबसाइट मैग्नेट ब्रेन्स पर यह व्यवस्था कर दी है। तो आप मैग्नेट ब्रेन्स पर जाइए, वहां पर देखिए और सारे वीडियो देखिए और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए। Thank you.